अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें।
Gemini Dhar एक ऑथर है और साथ ही में ये वुमेन एंटरप्रेन्योर को कोचिंग भी करती हैं। Gemini Dhar ने अपनी जिंदगी में बड़ी बड़ी सफलताओं को देखा है और साथ ही में अपनी जिंदगी के कठिन पलों को भी झेला है। जिस टॉपिक पर Gemini Dhar बात करने वाली हैं उस टॉपिक का नाम है टेकिंग चार्ज ऑफ फाइनेंशियल्स। इस टॉपिक को हाउसवाइफ से लेकर वर्किंग वुमेन तक हर कोई एंजॉय करने वाला है और इस टॉपिक से बहुत कुछ सीखने भी वाला है।
नमस्कार, मेरा नाम Gemini Dhar है। मैं एक टेक चार्ज एक्सपर्ट और ऑथर हूँ। सबसे पहले मैं BITV को बहुत सारा धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आज मैं पहली बार हिंदी में बात कर रही हूँ। मैंने डिसीजन लिया है कि जैसे मैंने अपनी लाइफ में बहुत सारे डिसीजंस लिए हैं, उस डिसीजंस के मेरे लाइफ में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इफ़ेक्ट्स रहे हैं। लेकिन टेकिंग चार्ज का मतलब होता है कि आप जिम्मेवारी लीजिए, you take charge of your life. आप अपनी ज़िंदगी को अपनी तरह से जिए और उनमें साथ में लोगों को लेके जिए। I am not talking, मैं ये बात नहीं कर रही हूँ कि आप इंडिपेंडेंट कैसे बने, मैं ये बात कर रही हूँ कि आप इंटरडिपेंडेंट रह के भी एक अच्छा डिसीजन ले सकते हैं और वो डिसीजन होगा आपका फाइनेंस का। आप अपनी financial लाइफ को कैसे बरकरार रख सकते हैं और कैसे उसको ग्रो कर सकते हैं, उसके बारे में आज बात करेंगे। सो, रंजीत, आपने मुझे ये बहुत अच्छा मौका दिया है कि मैं जो बहुत पैशनेटली करती हूँ दिन ब दिन अपने क्लाइंट्स के साथ में, वो आपने मुझे यहाँ पे शेयर करने का मौका दिया है। सो, ये सेशन है विमेन के लिए। विमेन के लिए मतलब उनके लिए नहीं जो मेन है और जो विमेन के बारे में नहीं सोचते। ये हर एक मैन और विमेन के लिए है, मर्द और औरत के लिए है जिनकी लाइफ में विमेन है, या वो आपकी बेटी हो, या वो आपकी बहन हो, या वो आपकी माँ हो, या आपकी बीवी हो, जो भी औरत आपकी लाइफ में है, अगर आप उनको मजबूत, खुश और कॉन्फिडेंट देखना चाहते हैं तो आप उनको financial डिसीशंस लेने के लिए एनकरेज कीजिए, आप उनको हेल्प कीजिए और जब वो अपना खुद डिसीजन लेगी तो वो आपको ब्लेम नहीं करेगी कि आपने मेरे साथ ये किया, आपकी वजह से ये हुआ और आपने मेरे साथ ये किया। वाकई में मैं औरतों को बोलती हूँ कि आपको बोलना चाहिए मैंने ये डिसीजन लिया इसलिए ये मेरे साथ हुआ और मेरी लाइफ बेहतर कैसे बना सकती हूँ ये मेरे हाथ में है। सो, हाँ, financial Decision लेना एक बहुत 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 आ, सोची समझी स्किल है जो हम डेवलप कर सकते हैं। डिसीजन तो हर कोई लेता है, हर पल लेते हैं। हम जब सांस लेके सांस छोड़ते हैं वो भी एक अनकॉन्शियस डिसीजन है। इमेजिन आपने डिसीजन लिया कि आपने सांस लिया लेकिन वो सांस आपने छोड़ा नहीं, तो क्या होगा आपके साथ? यस, कुछ लोग प्राणायाम करके घंटों अपना सांस कंट्रोल कर सकते हैं और कुछ लोग हार्ट की ट्रबल से या एनजाइटी की वजह से इतना बेबस हो जाते हैं कि उनको पता नहीं है कि मुझे सांस लेना कब है और छोड़ना कब है। ये सारी चीज़ें हमारी लाइफ की डे टू डे चीज़ें हैं। तो क्या हम नहीं चाहते कि हम अमेजिंग डिसीजंस लें? क्या हम नहीं चाहते कि हम अपना जो भी अपने पास है, अगर आपके पास बहुत थोड़ा पैसा है तो भी ये सेशन आपके लिए, अगर आपके पास बहुत सारा पैसा है तो भी ये सेशन आपके लिए, और आपके पास बिल्कुल पैसा नहीं है तो तो ये सेशन आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट मायने रखेगा, बिकॉज मैं सारे दायरे से गुजर चुकी हूँ मेरी लाइफ में। सो, जब मैं 16 साल की थी तो आ, 16 थी या फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर कॉलेज में थी, और आ, मेरे पापा सोए थे और मैंने पापा को पूछा, पापा कितना बजा? और पापा ने बोला क्वार्टर टू, एंड उन्होंने वो सेंटेंस कंप्लीट नहीं किया। मेरी लाइफ का सबसे बड़ा आ, क्या बोलते हैं हादसा वो था कि मेरे पापा कभी नहीं उठे, उनकी डेथ हो गई, and it was I think a heart collapse. उसको वो हार्ट कोलैप्स बोलते हैं कि वो इमीडिएटली हार्ट कोलैप्स हो जाता है और बंदा एक सेकंड में है और नहीं है। उस टाइम पे जो चीज़ मुझे मदद की और जो चीज़ ने मेरे एजुकेशन का काम किया और मेरी माँ को सपोर्ट किया, वो था मेरे पापा की छोटी सी insurance पॉलिसी। हम मिडिल क्लास फैमिली से थे, मेरे पापा इंटरनेशनली नेशनली सब जगह गए, घूमे, हमको घुमाया इंटरनेशनली, हम अफ्रीका में रहे, बहुत हमने मज़े किए लाइफ में। लेकिन जब डिफ़िकल्टी की नौबत आई तो मेरे पापा के पास हार्डली कुछ सेविंग्स थे और इमरजेंसी में जब हमारे घर में कोई कमाने वाला नहीं था तो वो एक insurance पॉलिसी ही थी जिन्होंने मेरी माँ को एटलीस्ट सपोर्ट किया। वो बिल्कुल उतनी नहीं थी जिसमें मेरा एजुकेशन हो जाए और हमारी ज़िंदगी निकल जाए, बट वो बेयर मिनिमम थी जब उस टाइम पे हमको सपोर्ट चाहिए था। बोलते हैं ना, डूबने वाले को तिनके का सहारा, वैसा ही हुआ। वो पॉलिसी मेरे लिए एक सपोर्ट बनी। मैं बहुत लेज़ी थी, मुझे बिल्कुल काम करना पसंद नहीं था, मैंने ज़िंदगी में सिर्फ मज़े किए। लेकिन जब पापा की डेथ हुई तब मैंने रियलाइज़ किया कि अब तो कमर कसनी पड़ेगी और काम करना पड़ेगा। तो एकदम फोकस होके, एकदम हार्ड वर्किंग होके मैंने अपना एजुकेशन कंप्लीट किया फैशन डिज़ाइनर का। ये डिसीजन मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था कि मुझे लाइफ में आगे बढ़ने के लिए बहुत काम करना है और बहुत पैसा कमाना है। उस दिन मैंने डिसीजन लिया कि मैं बहुत पैसा कमाऊंगी, बिकॉज मैं नहीं चाहती कि मेरी माँ इलाज के बगैर मर जाए या मेरी माँ को हार्ट ट्रबल थी तो कुछ हो जाए और मेरे पास पैसा ना हो। उस डर ने, उस फियर ने, उस एंजाइटी ने मेरे को काम करने के लिए पूरा जोश दिया। It was the fuel in the fire, मतलब वो आग में घी का काम कर गया। और मैंने इंटरनेशनली नेशनली ट्रैवल करना शुरू किया और दिन रात काम कर रही थी। बहुत पैसा कमाया, इतना पैसा कमाया कि मैंने अपने लिए घर लिया, गाड़ियाँ ली, तीन तीन गाड़ियाँ थी घर में। मैंने अपने हस्बैंड के साथ पार्टनरशिप में काम शुरू किया, उन्होंने मुझे सपोर्ट किया और हम लोग ने एक बहुत बड़ा बिजनेस एम्पायर शुरू किया। मैंने डिसीजन लिया कि मैं जॉब छोड़ूंगी। ये मैं इसलिए बोल रही हूँ कि हर डिसीजन के पीछे एक रिजल्ट होता है। जो आप सोचते हो, जो आप समझते हो, वो आप करना चाहते हो, आपके बड़े बड़े सपने हैं, बट जब तक आप डिसीजन नहीं लेंगे कि उस सपने को कैसे पूरा करना है, आप आगे नहीं बढ़ सकते। मेरे पास वुमेन एंटरप्रेन्योर्स आते हैं जो Business तो करना चाहते हैं लेकिन रिस्क नहीं लेना चाहते। जो रिस्क तो ले लेते हैं लेकिन उनको पता नहीं है कि इस रिस्क का नतीजा क्या होगा। सो, कुछ लोग ब्लाइंड खेलते हैं, आंख बंद करके, जो होता जाएगा देखा जाएगा। जैसे कभी-कभी हमको शेयर मार्केट के बारे में कुछ मालूम नहीं होता है, लेकिन हम बहुत सारा पैसा डाल देते और जब वो पैसा उड़ने वाला होता है और वो क्रैश डाउन कर जाता है, तब जाके हमको रियलाइज़ होना होता है कि काश मैंने थोड़ा रिसर्च किया होता, काश मैंने थोड़ा समझा होता और काश मैंने अपना दिमाग लगाया होता। सो, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें डिसीजन एक बहुत बड़ी चीज़ काम करता है। और डिसीजन जब आप लेते हैं तो वो डिसीजन होता है आपकी माइंडसेट के ऊपर। अब बहुत सारे लोग बात करते हैं कि ये सोच रखनी चाहिए, ऐसा होना चाहिए, बिल गेट्स ये कर रहा है, जेफ बॉस ये कर रहा है, ये ये कर रहा है, वो वो कर रहा है, अमिताभ कर रहा है, शाहरुख कर रहा है, ये कर रहा है, सारे लोग कर रहे हैं। लेकिन क्या आपको पता है उनके पीछे कितने कोचेज और कितने मेंटोर्स हैं? बहुत सारे। वो सिर्फ अपने दिमाग से काम नहीं करते, उन्होंने अपने पास एक मास्टरमाइंड बनाया हुआ तो है। वो इस चीज़ के लिए इनके पास जाते, इन चीज़ के लिए, इसलिए एडवाइज़र्स और कंसल्टेंट्स को सबसे ज़्यादा पैसा मिलता है सिर्फ एडवाइस और कंसल्टेंसी देने के लिए। Financial प्लानर्स भी वो काम करते हैं, लेकिन जब आप financial planner चुने तो आप उनकी वेल्थ देखिए, क्या उनके पास वो है जो वो आपको बेच रहे हैं, क्या उन्होंने वो ख़रीदा है जो वो आपको बेच रहे हैं, क्या वो आपकी ज़रूरतें समझ सकते हैं। सो, अगर आप होम मेकर है और आपको एक डिसीजन लेना है फाइनेंस का, तो क्या आपके घर में आपको वो परमिशन है, क्या आपके पास वो नॉलेज है, क्या लोग आपको ट्रस्ट करते कि वो पैसा आप संभाल सकते हैं? आप क्यों एक लाख रुपए या हज़ार रुपए या पचास हज़ार दे एक बच्चे के हाथ में देने से डरते हैं? आप इसलिए डरते हैं कि क्या उसने खो दिया तो, क्या उसको कुछ हो गया तो उस पैसे के साथ। इसके लिए most of the time women को प्रोटेक्ट किया जाता है बचपन से बड़े होके। मैं उन विमेन को सल्यूट करती हूँ जो विमेन अपने financial डिसीजंस खुद लेते हैं, जिन्होंने financial लिटरेसी की है, जिन्होंने कोर्सेज किए हैं, जिन्होंने नॉलेज की है, जो मार्केट में इन्वेस्ट करती है और जो और लोगों को इन्वेस्टमेंट करके ग्रो करती है। मैं उन औरतों को सलाम करती हूँ because किसी का पैसा संभालना, अपना खुद का पैसा संभालना और उसको ग्रो करना एक आर्ट है और ये आर्ट सीखा जा सकता है, जो I think आज नब्बे परसेंट, नाइन्टी परसेंट विमेन नहीं करती है। अगर कोई डिसीजन लेना होता है तो वो सोचती है मैं पापा से पूछूंगी, मैं भाई से पूछूंगी, मैं मम्मी से पूछूंगी, मैं फ्रेंड से पूछूंगी, मैं पति से पूछूंगी।
और उसके बाद अगर उन्होंने अलाउ किया तो मैं ये करूँगी। सो, ये होता है एक दूसरे पे डिपेंड होके financial Decision लेना। मैं बहुत ज़ोर देती हूँ अपने प्रोग्राम में जब विमेन एंटरप्रेन्योर्स मेरे पास आते हैं कि आपका जो सपना है वो सपना पूरा करने के लिए आप क्या करना चाहते हैं, कौन सी वो चीज़ है जो आपके पास होनी चाहिए स्टेप बाय स्टेप जो आपको प्रोटेक्ट तो करे but at the same time good level of risk लेने के लिए एम्पावर करे। आपकी सोच, आपकी नॉलेज, जो लोग आपके आजू बाजू में क्या क्या आपको सलाह देते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने रामायण तो पढ़ी होगी, आपने राम का वनवास भी देखा है, आपको पता है ना वो कैसे हुआ था। सो, कौन आपको सलाह देता है, कौन आपको एडवाइस करता है, कौन आपको सिखाता है, ये बहुत ज़रूरी है, बहुत बहुत ज़रूरी है। एक रियल लाइफ स्टोरी बताती हूँ। Uh, मेरी शादी को 12 साल हो गए और मैंने फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का Decision लिया था मेरे Business में इन्वेस्ट करने के लिए। मेरा वो पहला financial Decision था अपने बलबूते पे कि मेरी कमाई है, कुछ भी हो जाए कोई मुझे बोल नहीं सकता, या मैं पैसा कमाऊँ या मैं पैसा बनाऊँ। उस चालीस हज़ार से मैंने 130 करोड़ का टर्नओवर किया 10 साल में। वो टर्नओवर 3 गुना भी हो सकता था, आधा भी हो सकता था, वो प्रॉफिट भी है और वो लॉस भी हो सकता था। लेकिन उन 12 साल में मैंने स्टेप बाय स्टेप वो सारी चीज़ें की जिससे मेरा Business ग्रोथ हुआ। मेरे पास वो लोग थे जिन्होंने मुझे सही सलाह दी और मैंने हिम्मत रखे एवरी डे मैंने Decision लिया, ये डिज़ाइन बनाऊँ कि नहीं, ये कपड़ा खरीदूँ कि नहीं, ये बंदे को पैसा दूँ कि नहीं, पचास हज़ार रुपये सैम्पलिंग में लगाऊँ या लाख रुपए मार्केटिंग में लगाऊँ। हर Decision मेरा financial Decision था जिसने मेरा financial ग्रोथ किया। लेकिन मैंने एक बहुत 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 बड़ी गलती की कि जो पैसा मैंने कमाया, जो पैसा मेरे पास Business में आया, उसको मैंने नहीं संभाला। या मैंने उसको मेरे हस्बैंड के भरोसे छोड़ दिया या मैंने अदर लोगों के लिए छोड़ दिया। मेरे पास financial advisors थे, बट मैंने पंद्रह साल में या बारह साल में मैंने एक भी इनके साथ मीटिंग नहीं की, ना मैंने बैठ के अपना गोल प्लान बनाया, रोल प्लान बनाया, ना मैंने उनको बोला कि मुझे इस पैसे का ये करना चाहिए। पैसा आता गया, मैं खर्च करती गई, पैसा आता गया, मैं खर्च करती गई। कुछ मैंने बहुत सोचे समझे डिसीजंस लिए। मैंने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया, मैंने गोल्ड में इन्वेस्ट किया, मैंने insurance में इन्वेस्ट किया, मैंने सेविंग्स की, मैंने एनएससी बाई की, मैंने बहुत सारी चीज़ों में पैसा डाला because इतना आया कि कोई लिमिट नहीं थी। लेकिन वो काफ़ी नहीं था because कहीं ना कहीं मैंने गलत इन्वेस्टमेंट्स किए, कहीं ना कहीं मैंने खुद Decision नहीं लिए, मैंने मेरे सपने दूसरों को दे दिए पालने के लिए। और ऐसी ऐसी नौबत आई कि मेरी कंपनी डेट में चली गई और हमने इतना उधार क्रिएट किया था कि मेरी दो बहुत अच्छी कंपनीज जो बहुत सारा प्रॉफिट ला रही थी, डोलने लगी। मार्केट्स ऊपर डाउन हुए और मेरा financial सिचुएशन पूरा टर्मॉइल हुआ। इस वजह से मेरा माइंडसेट कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो गया। मुझे एनजाइटी हो गया, मेरे को हेल्थ इश्यूज आ गए, डायबिटीज़ हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, मेरे को बहुत सारा गुस्सा आता था। मैं अपने क्लाइंट से, मेरे स्टाफ से, मेरी फैमिली से गुस्से से डील करती थी। ये सारी चीज़ों का इम्पैक्ट आया मेरी लाइफ पे। उस टाइम पे मैंने डिसाइड किया कि मुझे इससे बाहर निकलना है, मुझे कुछ चेंज करना है और मैंने कोचिंग की तरफ मोड़ा। सो, मैं वन ऑफ द industry के बेस्ट मिस्टर आरफीन खान के नीचे ट्रेन हुई हूँ छः साल तक और उन्होंने हमेशा मुझे एक ही चीज़ बताया, जेमिनी तुमको क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए, उस हिसाब से आप अपना स्ट्रैटेजी प्लान बनाओ और आपका जो आउटकम है वो हिसाब से आप बैकवर्क करो। अगर आप कोई financial कंसल्टेंट के साथ बैठेंगे वो भी आपको बोलेगा कि कितना पैसा चाहिए, पाँच साल में कितना चाहिए, दस साल में कितना चाहिए, बच्चे को कौन सी कॉलेज में डालना है, खुद को क्या करना है, वर्ल्ड टूर करना है, शॉपिंग करना है, क्या करना है, आपको कितना पैसा चाहिए, उस हिसाब से आप अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे और वो इन्वेस्टमेंट आपको इतना रिटर्न देगा। ये बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं जो बहुत सारे लोगों को पता है, लेकिन आप शॉक हो जाएंगे कि कितने लोगों को ये कॉन्फिडेंस है कि वो डिसीजन वो खुद ले। सो विमेन के साथ ये होता है कि हम छोटे होते हैं तो पापा के you know daddy's girl बोलते हैं, पापा की बेटी। सो बेटियों को बहुत लाड प्यार मिलता है, कुछ घरों में बहुत ज़्यादा, कुछ घरों में बिल्कुल नहीं। लेकिन मैं उस घर से हूँ जहाँ मुझे बहुत लाड प्यार मिला और मैंने हर एक चीज़ अपने पापा के बोलने पे की, मम्मी के बोलने पे कभी नहीं की, because मैं उन मेरे लिए वो हीरो है, मेरे लिए वो जो भी करते थे बेस्ट करते थे। उनको सब बेस्ट आता था नहीं, उनको कुछ चीज़ें बहुत अच्छी आती थी, कुछ चीज़ें नहीं आती थी, वो आर्किटेक्ट थे, लेकिन मेरे लिए वो मेरे सुपर हीरो थे। सो, हम हमारी लाइफ में रोल मॉडल्स बनाते हैं और जो वो करते हैं वो हम करते जाते हैं। मैं विमेन को ये कहना चाहूँगी कि सबसे पहले आपको ये डिसीजन लेना है। आपका सबसे पहला डिसीजन होगा कि मैं अपने आजू बाजू में जितने भी लड़कियां हैं, वेदर वो मेरी बेटी है, वो मेरी बहन है, वो मेरी माँ है और या वो मेरी फ्रेंड है, मैं उसको एनकरेज करूँगी कि वो अपने financial डिसीजंस खुद ले। छोटे से चालू कीजिए, हज़ार रुपया इन्वेस्ट कीजिए, देखिए कैसे बढ़ता है। दो महीने के बाद दो हज़ार, दस महीने के बाद दस हज़ार, साल के बाद लाख, लाख के बाद दो लाख से करोड़। जितना आपकी जितना आप कमाते हो उसमें से इन्वेस्टमेंट आपको खुद करना है। अगर आपको नहीं आता है तो आप एडवाइस लीजिए, एक आपके फादर की, एक आपके फैमिली मेम्बर की, एक प्रोफेशनल की। जब आप प्रोफेशनल की हेल्प लेते हैं तो बहुत ज़रूरी है कि आप उनका स्केल देखिए, उन्होंने क्या किया है लाइफ में, क्या जो वो बोलते हैं वो करते हैं।
Do they practice what they preach? ऐसे मैं बात करती हूँ। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग एडवाइस तो देते हैं लेकिन खुद अप्लाई नहीं करते। तो आपको कैसे पता चलेगा कि जो एडवाइस आपके लिए आ रही है वो सही है या जस्ट एक मार्केटिंग गिमिक है? सो मार्केटिंग गिमिक से बचना बहुत ज़रूरी है और ये आप तभी कर सकते हैं जब आप अपने आप को एडुकेट करें। आज यूट्यूब पे हर जगह पे इतने सारे वीडियोस हैं जो आपको एडुकेट करता है। तो जब आप टिकटॉक देखते, तब आप जोक्स देखते, जब आप मूवीज़ देखते, जब आप सॉन्ग्स देखते, तो क्या आप 10 मिनट अपने लिए financial वीडियोस देखने के लिए नहीं कर सकते? रंजीत का जो BITV है वो बार बार रोज़ कुछ ना कुछ नया लेके आते हैं फाइनेंस के बारे में, इन्वेस्टमेंट के बारे में, ये शेयर वो शेयर, ये इन्वेस्टमेंट वो इन्वेस्टमेंट। आप देख सकते हैं कि ये चीज़ें जब आप सुनते हैं तो आपके अंदर कितना बदलाव आता है। सो, सबसे पहला डिसीजन जो एक वुमेन को लेना चाहिए वो है अपनी सिक्योरिटी का। One is the insurance and the health insurance. तो आप अपने insurance और हेल्थ insurance में कितना इन्वेस्ट करना चाहते हैं? जितना आपकी ज़रूरत है। अगर आपको कोई हेल्थ एलिमेंट है तो आपको अच्छा insurance लेना चाहिए। अगर आप स्वस्थ हैं और अच्छे हैं और बहुत यंग है तो आप मीडियम से शुरू कीजिए, फिर लार्ज पे जाइए। सो ये दो चीज़ें तो औरतों को होनी ही होनी चाहिए, जबकि हज़ारों लाखों लोग इंडिया में आज है जिनके पास insurance नहीं है। आज लॉकडाउन है, सब घर में बैठे हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि सबकी मानसिक कैपेबिलिटी क्या है, किस दौर से गुजर रहे हैं? एक बंदा जो रोज़ ऑफिस जाता था और घर आके बोलता था, आह डेढ़ लाख रुपया महीना आएगा, दो लाख रुपया महीना आएगा, पचास हज़ार आएंगे, पच्चीस हज़ार आएंगे, आज मैंने शेयर मार्केट में इतना कमाया, आज मैंने ये डील करके ये कमाया। ये सारी चीज़ें स्टैंड स्टिल पे है। तो क्या आपने अपने लिए कोई ऐसा प्रबंध किया है कि अगले एक साल तक अगर आप नहीं कमाएंगे तो आपका घर चलेगा, आपके near and dear ones at least खाना खा पाए और आप बेसिक फूड, क्लोथिंग और शेल्टर यानी रोटी, कपड़ा और मकान आपका बरकरार रहे? क्या इतना आपने बचाया है? क्या इतना आपने रखा है? अगर नहीं तो आपके लिए ये टाइम है, आप कभी भी शुरू कर सकते हैं। सो, एक दस साल के बच्चे को लेके एक सौ साल के बूढ़े तक हर बंदे को अपना financial Decision लेके प्लानिंग करनी चाहिए। सो, पहले तो मैं बात करती हूँ insurance की। जब मैं अपना टेक चार्ज फाइव एक्स फार्मूला करती हूँ, मैं आपको दिखाऊंगी, ये मेरा टेक चार्ज फाइव एक्स फार्मूला है। ये एक साल का एक प्रोग्राम है जो मैं एंटरप्रेन्योर्स और विमेंस के साथ करती हूँ। मैं विमेन के साथ इसलिए काम करती हूँ कि मेरा पैशन है कि मैं औरतों को सक्षम बनाऊँ, स्ट्रांग बनाऊँ। मैंने एक गोल बनाया, जब लॉकडाउन हुआ तो मैंने गोल बनाया कि मुझे पचास हज़ार लोगों को टच करना है इन दिनों में, और मेरा जो सपना है, मेरा जो मिशन है उसको आगे बढ़ाना है। तो मेरे जब दोस्तों ने सुना तो बोला जेमिनी तू तो घर में बंद है, तो कैसे करेगी? मैंने बोला बूंद बूंद से सागर भरता है। सो मैंने फेसबुक लाइव करना शुरू किया, मैंने अपने कलीग से बात करना शुरू किया, मैंने अपने फ्रेंड से बात करना शुरू किया, मैंने वीडियोस बनाना शुरू किया और मेरे जो करंट क्लाइंट्स है उन्होंने मुझे बहुत सारे लोगों से मिलवाया, उनसे जूम कॉल्स करना शुरू किए। और एक दिन मुझे कॉल आता है रंजीत का, जेमिनी आप BITV पे आके विमेन के लिए कुछ स्पेशल करोगे? I said thank you Ranjit, ये मेरा एक सपना है। सो, मेरे को कुछ करना है, मेरा एक सपना है और उसके लिए मैंने एक आउटकम बनाया, उसको लिखा। वो लिखने के बाद मेरे लिए रास्ते खुलते गए। हम सोचते कि हम आगे बढ़ेंगे और हम मंजिल पाएंगे। हाँ ये सच है, लेकिन कितने लोगों ने सोचा है कि पहले मंजिल तय करनी चाहिए कि मुझे यहाँ जाना है। और जब आपकी मंजिल डिसाइडेड है फिर आप डिसाइड कीजिए ना कि आपको कितना स्टेप लेना है, छोटा, बड़ा, बड़ा या बड़ा। सो, बहुत सारी चीज़ें हम सोचे बगैर कर लेते कॉन्शियसली, मतलब हमको प्रोग्राम किया होता है। सो financial डिसीशंस क्यों लेने चाहिए और कैसे औरतों को अपने लिए एक रास्ता बनाना चाहिए। सो, आपके फैमिली और फ्रेंड्स या आपके मेंटोर्स और आपके Financial Advisors आपको एक रास्ता बना के देते हैं। आपको समझो वो समझ में नहीं आता है, आप कैसे उस पर चलेंगे? क्या आप आंख बंद करके किसी का हाथ पकड़ के चलना चाहोगे? आप कितनी दूर तक जाओगे? कि या आप अपनी आंखें खोल के कहीं चलना चाहोगे, कितनी दूर तक जा सकते हो? सो, बहुत सारे लोग टिप्स देते हैं कि ये करो, ये करो, ये करो, इधर इन्वेस्ट करो, यहाँ करो, इतना रिटर्न, इतना रिटर्न। सो, मैंने अपनी ज़िंदगी में एक बहुत सिंपल काम किया है जो बहुत सारे लोग हंसते हैं कि जेमिनी तो गुजराती है ना, इसलिए ऐसा सोचती है। लेकिन उस सोचने में को छः साल, छः साल तक उसने मुझे और मेरे बच्चों को इंटरनेशनल एजुकेशन सपोर्ट किया और वो था गोल्ड में इन्वेस्टमेंट। मैंने जब से कमाना शुरू किया, मैं हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये, दो हज़ार, छः हज़ार, बारह हज़ार, लाख, पच्चीस हज़ार, जो मेरे हाथ में पैसा आता था एज अ गिफ्ट, जो मेरे बर्थडे के ऊपर मुझे बहुत सारे गिफ्ट्स मिलते थे, मैं लोगों को बोलती थी मुझे कैश दे दो या मुझे गोल्ड दे दो। सो मुझे सब हंसते थे कि ये कितनी गोल्ड के पीछे पागल है। लेकिन मम्मा ने, मेरी मम्मा ने जब मैं स्वीडन गई थी, मेरे गले में गोल्ड की चेन डाली थी कि बेटा अगर कहीं घूम जाएगी, करेंसी नहीं होगी तो ये यूनिवर्सल करेंसी है, दुनिया के किसी भी कोने में जाके दुकान में आप ये गोल्ड चेन दे दो, आपको घर आने जितने पैसे मिल जाएंगे। उस दिन से मैंने सबक लिया और मैं हर टाइम जब भी मुझे गिफ्ट मिलती थी या पैसे जमा करती थी, मैं गोल्ड लेती थी। उस टाइम पे गोल्ड बॉन्ड्स नहीं थे तो मैं फिजिकल गोल्ड लेती थी और मैं ज्वेलरी बनाती थी और मैं वो पहनती थी, मुझे बहुत अच्छा लगता था। मैंने अपना सॉलिटेयर ख़रीदा अपनी कमाई से और ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने इन्वेस्टमेंट न समझते हुए भी की। सो गोल्ड में इन्वेस्ट करना मेरे लिए बहुत फ़ायदेमंद था, बिकॉज़ कल, आज और आधी रात को जब भी मुझे पैसा चाहिए, मैं कोई भी गोल्ड स्टोर में जाके अपना गोल्ड बेच के इमीडिएट कैश कर सकती हूँ।
उसने मेरे को रिटर्न दिया, पता नहीं ज़्यादा दिया कम दिया कितना दिया, लेकिन उसने मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ाया। मेरे को at the back of the mind था, नहीं मेरे पास पंद्रह लाख है, मेरे पास पाँच लाख है, मेरे पास दो लाख है। ये जो मेरे लिए एक सिक्योरिटी था वो मेरे को बहुत सारा कॉन्फिडेंस और कंफर्ट देता था। सो, मैंने गोल्ड में इन्वेस्ट किया, ये गोल्ड जाके मुझे बहुत अच्छा रिटर्न दिया। मैंने गोल्ड ख़रीदा था चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार और आज मैंने उसको पच्चीस हज़ार, उनतीस हज़ार, इकतीस हज़ार के भाव पे बेचा और मैंने अपने बच्चों का इंटरनेशनल एजुकेशन और मेरे एजुकेशन में मैंने इन्वेस्ट किया। हाँ, छः साल पहले मैंने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया कि मैं अपने आप में इन्वेस्ट करूँगी। सबसे बेस्ट Financial Decision, सबसे best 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 financial decision जो एक औरत ले सकती है वो अपने आप में इन्वेस्ट करना होता है। वेदर वो अपनी हेल्थ के ऊपर है, अपना ग्रोथ के ऊपर है, अपने पर्सनल ग्रोथ पे, जो आपकी क्वालिटीज़ आप बढ़ाते हो पर्सनल लेवल पे, वो आपको ऐसा रिटर्न देगा जो वर्ल्ड में कोई बैंक, कोई एफडी, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं दे सकता, उतना रिटर्न आपके अंदर इन्वेस्टमेंट देता है। तो वो औरतों को जिनको Financial डिसीजंस लेने होते हैं उनको यहाँ से मजबूत होना पड़ेगा, because आपको रिस्क लेने की आदत होनी चाहिए। सो, सबसे ज़्यादा औरतें जो मेरे पास आती है और बोलती है जेमिनी मेरे पापा अलाउ नहीं करेंगे, मेरे पति सोचते तेरे में अकल नहीं है, तुझे समझ में नहीं आएगा, तू रहने दे, तेरे बस की बात नहीं है। मेरे दोस्त मेरे पे हंसते हैं, वो बोलते तुझे कुछ मालूम नहीं है, तुझे कोई लल्लू बना के जाएगा, तू अपना पैसा बैंक में एफडी में रख ले। सो, ऐसे बहुत सारे नेगेटिव कमेंट सुनती है औरतें और उनकी सोच बहुत सहम जाती है। एक बहुत ही खुशी से, एंथुजियाज्म से एक बंदा इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है और सामने उसको एक बंदा मिलता है, बोलता है पता है शेयर मार्केट में पैसा मत डालना, पता है आजकल ये हो रहा है, पता है इसके साथ ये हुआ है, पता है उसके साथ ये हुआ है। हो गया बेड़ा गर्क। आप गए थे कुछ अच्छा काम करने और आपको मिल गया कोई और जिन्होंने कम्प्लीटली आपकी सोच बदल दी। लेकिन अगर आपके पास नॉलेज है, अगर आपके पास कॉन्फिडेंस है और आपके पास राइट पर्सन है जो आपको guide कर रहा है, तो मजाल है कि कोई भी नेगेटिव चीज़ आपको छू सकती है। सो Financial डिसीजंस लेना आपकी लाइफ में बहुत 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 क्रूशल है और वो डिसीजन आपको खुद लेना चाहिए। मेरी बुक है, ये बुक है नाइन वेज टू एम्पावर। इस बुक में एक चैप्टर है financial स्ट्रेंथ, financial फ्रीडम। हम बोलते हैं कि हमको फाइनेंशियली फ्री होना चाहिए, एक दिन आना चाहिए जब हम बीच पे बैठेंगे, आराम करेंगे, खाएंगे पिएंगे, ऐश करेंगे, मज़ा करेंगे, लेकिन हमको कुछ काम नहीं करना पड़ेगा और हमारे बैंक में पैसा आता रहेगा, आता रहेगा। पूरी ज़िंदगी हम इस सपना देखते हैं और बहुत सारे लोगों के साथ रहता है कि ये सपना सपना ही रह जाता है। सो, अगर आप अपने सपने को साकार करना चाहते तो पहले तो Financial लिटरेसी कीजिए, because जितना पैसा मैंने गवाया, पैसा ना समझ के, उतना पैसा मेरा ट्रिपल हो सकता था अगर मुझे पता था कि पैसे को कैसे बढ़ाना है, क्या करना है। तो आज मेरे पास एक वेल्थ कोच है, एक financial कोच है जो मेरे को स्टेप बाय स्टेप बताता है कि जेमिनी अगर इतना पैसा कमाओगे और यहाँ इन्वेस्ट करोगे तो ये रिटर्न्स मिलेगा। आपके पास चॉइस है कि आप इसको यहाँ लगाना चाहते हो, यहाँ लगाना चाहते हो या अपनी मर्जी से कुछ और करना चाहते हो। सो गोल्ड मेरा एक बहुत फेवरेट पोर्टफोलियो रहा है और मेरे सारे मेंटोर्स मेरे पे हंसते हैं गुजराती, और मैं बोलती हूँ मैं बहुत दिल से गुजराती हूँ, मुझे अच्छा लगता है because वो मुझे एक कंफर्ट, एक सिक्योरिटी देता है। आप पता है एक अंधेरे रास्ते में चलते हो या एक डरावनी जगह पे होते हो और कोई आपका हाथ पकड़ता है और आपको स्ट्रेंथ मिलती है, गोल्ड मेरे लिए वो काम करता है। गोल्ड मेरे लिए हमेशा एक इन्वेस्टमेंट रहा है। सो, बहुत सारी औरतें मेरे पास आती है जिनका डिवोर्स होने वाला होता है या सेपरेटेड होती है या जो डोमेस्टिक वायलेंस से पास हो रही होती है और उनके पास कुछ नहीं होता है। पता है उनके पास क्या होता है? उनके पास अपना स्त्रीधन होता है। जो स्त्रीधन उन्होंने कमाया, जो स्त्रीधन उनके पास है, वो स्त्रीधन उनकी ताकत बनती है। इन केस ऑफ इमरजेंसी वो आपकी लाइफलाइन है। सो, मैं बहुत सारी औरतों को बोलूँगी कि financial Decision लेना बहुत बहुत क्रूशल है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने एक सेपरेटेड मदर के साथ बात की, वो अकेली थी, बच्ची उनके पास थी और उनको Decision लेना था। बोला जेमिनी मेरे पास बहुत कम पैसा है, इस टाइम पे मैं कैसे अपने आप में इन्वेस्ट करूँ, मैं कैसे अपने आप के लिए कोच ढूंढूँ, मैं कैसे आगे बढ़ूँ, ये पैसा मेरे बच्चे का खाने पीने का पैसा है, आज ये पैसा मुझे इतना। सो जब हमारे पास कम होता है ना, हम उसको इतना मजबूत से पकड़ के रखते हैं, इतना मजबूत से पकड़ के रखते हैं कि जब वो पैसा ग्रो होने वाला होता है, हम उसको ग्रो नहीं होने देते, हम उसको सफोकेट कर देते हैं। अगर एक पौधा ग्रो कर रहा है तो क्या आप उसको सनलाइट से और न्यूट्रिशन से बंद करेंगे या उसको खुला छोड़ेंगे ग्रो करने के लिए? जब एक प्लांट को आप ग्रो करने दोगे तभी तो वो फ्रूट देगा। हाँ, आपके पास कम है, मैं मानती हूँ कि अगर आपके पास बहुत कम पैसा है, फिर भी उस कम में से आप इतना तो अपने आप पे लगा सकते हो, because जब आप अपने आप में इन्वेस्ट करते हो वो देता है आपको मेंटल स्ट्रेंथ, वो देता है आपको इमोशनल स्ट्रेंथ, वो देता है आपको मनी ईक्यू। आपने मनी ईक्यू के बारे में सुना है? Emotional quotient of money, every decision a person makes, her decision जो एक बंदा लेता है वो लेता है अपने, अम, कैसे मैं बताऊं, अपने इमोशन से। हर Decision इमोशन से बनता है। आप मानते हैं जब आप गुस्से में हैं तो आप कोई चीज़ फेंक देते हैं, जब आप खुश होते हैं तो आप दूसरों को गले लगा देते हैं, जब आप सैड होते हो तो आप अपने आप को रूम में बंद कर लेते हो और सिर्फ सैड गाने सुनते हो या बुरी चीज़ों के बारे में सोचते हो। ये होता है एक बंदे का इमोशन। जब आप इमोशनली वीक होते हो ना, तो आप बहुत सारे हेस्टी डिसीजंस लेते हो और ऐसे डिसीजंस लेते हो जिसका कोई फ्यूचर नहीं है। सो, जब आप एक डिसीजन ले और आपका इमोशनल वेलबींग अच्छा नहीं है, आप इमोशनली डिस्टर्ब्ड है, तो वो डिसीजन आपको बहुत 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 गलत जगह पे लेके जा सकता है। सो, ये हो गई बात एक इमोशन की। मैं बात करती हूँ पावर ऑफ इमोशन। अगर आप में ताकत है, आपकी इमोशन स्ट्रांग है, तो आप कोई भी चैलेंज के ऊपर जा सकते हैं। सो, जब मैं बात कर रही हूँ financial डिसीजंस की, एक तो मैंने बोला कि आपको insurance में इन्वेस्ट करना चाहिए, फिर मैंने बोला कि आपको गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए। अब आप बोलेंगे जेमिनी आपके पास कौन सी डिग्री है और कौन सी पीएचडी है कि आप गोल्ड और insurance के बारे में बात कर रहे हो। मेरे पास लाइफ के रियल लाइफ लेसन्स है। सो, मेरे पास मेंटोर्स है, उन्होंने मेरे इन्वेस्टमेंट्स किए हैं, ऑफ कोर्स मुझे पूछ के किए और मैं अपने खुद के डिसीजंस लेती हूँ। मेरे पास financial advisors है, लेकिन मैं मनी और मनी माइंडसेट के बारे में बहुत डीप में स्टडी कर रही हूँ। आज मुझे छः छः साल हो गए मिस्टर खान के साथ में, और मेरी जो सोच बदली है पैसों के बारे में, इन्वेस्टमेंट के बारे में, और मैंने इतने सारे औरतों को डिसीशंस लेने के लिए एम्पावर किया है। मैं उनको सिखाती नहीं हूँ, मैं उनको एक स्ट्रैटेजी देती हूँ, एक टूल देती हूँ जिससे वो अपने डिसीशंस खुद लेते हैं। क्या आपके डिसीशंस दूसरों को पसंद आएंगे? मे बी, मे बी नॉट. उनको पसंद आएंगे या नहीं आएंगे, आपको वो लेना बहुत ज़रूरी है। मैं नहीं बोल रही हूँ कि आप घर में झगड़े कीजिए, आर्ग्यूमेंट कीजिए और ज़बरदस्ती कीजिए, लेकिन आप अवेयरली अवेयर रहिए आपके पिताजी आपके पैसे कहाँ इन्वेस्ट कर रहे और वो कैसे ग्रो करेगा, कितने टाइम के बाद आपको उसको चेक करना है, क्या करना है उन पैसों से आगे जाके, और उस पैसों से जो रिटर्न्स आएंगे, जो आपके सीड के फल होंगे, उसका क्या करना है आपको। सो, मैंने अपनी पहली पॉलिसी निकाली थी जब I think मैं फर्स्ट जॉब कर रही थी, और कुछ साल पहले वो पॉलिसी मैच्योर हो गई। पता है कितने पैसे मिले? साढ़े बारह हज़ार। मैंने तब insurance पॉलिसी निकाली थी जिसके मुझे साढ़े बारह हज़ार मिले, जिसके लिए मैंने पता नहीं डेढ़ सौ रुपये, सौ रुपये बहुत साल तक भरे, और वो मेरा रिटर्न था। वो साढ़े बारह हज़ार मैंने एक दिन में खर्च कर दिए। सो, कितने साल की कमाई और कितने साल का इन्वेस्टमेंट मैंने एक दिन में उड़ा दिया। हाँ, मैंने उड़ा दिया। उस टाइम पे मुझे समझ नहीं थी। सो, क्या आप अपना Business करते हो तब अपने लिए कोई सैलरी डिसाइड करते हो? आप बोलते हो ये सब मेरा ही है, ये मेरा Business है, इसको मैं ही चलाऊंगी, सब मेरा है, तो मुझे क्यों इसको सैलरी में घर लेना है? ये सेम गलती मैंने की थी। पंद्रह साल मैंने अपने Business को जब संभाला, बहुत सारा पैसा एज अ सैलरी मुझे घर लेके जाके उसको इन्वेस्ट करना चाहिए था अपने तरीके से, लेकिन मैंने उसको Business में डाल के मेरे पार्टनर के ऊपर छोड़ दिया कि ये पैसा का क्या होगा। कुछ साल के बाद कुछ नहीं बचा। एक ऐसा दिन आया जब मेरे पास आ, बच्चे थे, अपना घर था, एक आधा इंडस्ट्रियल गाला था जिसको मैं ना रेंट पे डाल सकती थी, ना मैं उसको बेच सकती थी क्योंकि वो लिटिगेशन में था। और मेरे पास मेरे छः साल चलने वाली सेविंग थी जिससे मैंने अपने बच्चों का एजुकेशन किया, कोर्ट केसेस लड़े और आज मैं एक सिंगल मदर हूँ। लेकिन उस मुश्किल के टाइम पे मैंने अपने आप में इन्वेस्ट किया और वो इन्वेस्टमेंट आज मुझे मेरा करंट करियर है। आज मैं आपके सामने बैठी हूँ, मैंने I am YouTuber, मैंने पॉडकास्टिंग किया है, मैंने किताबें लिखी है, मैं सेमिनार्स लेती हूँ, नेशनली इंटरनेशनली ट्रैवल किया है सेमिनार्स के लिए। मैं बहुत सारे लोगों को एनकरेज करती हूँ, एक डिसीजन लीजिए, एक डिसीजन लीजिए अपने आप में इन्वेस्ट करने के लिए। जब खुद में इन्वेस्ट करोगे तो आपको अपनी financial डिसीजंस लेने की स्ट्रेंथ आएगी। जब आप अपना माइंडसेट चेंज करोगे, आपके पास एक गो गेटर एटीट्यूड है, ठीक है। एक ऐसी चीज़ है कि आपने एक बंदे को आंख के पट्टी लगा दी और उसको रेस दौड़ने के लिए बोल दिया, वो दो किलोमीटर भाग लिया, वो तीन किलोमीटर भाग लिया, वो पाँच किलोमीटर भाग लिया और रास्ते में एक स्पीड ब्रेकर आया और वो गिर गया। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने बहुत सारे प्लान्स बनाए? अभी तो मैं दावे के साथ बोल सकती हूँ कि हर वो बंदा जो आज मुझे देख रहा है उनकी लाइफ में वो स्पीड ब्रेकर अभी आया है, ये लॉकडाउन में। जब ये लॉकडाउन हुआ किसी ने नहीं सोचा था कि हम काम पे नहीं जा पाएंगे, हम हमारी सैलरीज नहीं दे पाएंगे, हम हमारी डे टू डे एक्टिविटीज़ नहीं कर पाएंगे और हम एक चार दीवार में बंद हो जाएंगे। ये भी तो एक स्पीड ब्रेकर है। आपकी स्पीड को ब्रेक लग गई, अब आप क्या करेंगे? कौन सा वो डिसीजन है जो आपको इस टाइम पे अर्निंग देगा? कौन सी वो चीज़ है जो आपको पैसा देगा? कौन सा वो चीज़ है जो आपको सिक्योरिटी देगा? आज आप कुछ नया सीख सकते हो, एक मनी, एक प्रोडक्टिव चीज़ आप कर सकते हो जिससे आप मनी क्रिएट कर सकते हो। हाँ, मनी क्रिएट कर किया जा सकता है। हम इन्वेस्टमेंट करते हैं जो मनी ग्रो होता है, वो भी तो आपका एक पैसिव इनकम है जब आप इन्वेस्टमेंट करते हो और आपका पैसा बढ़ता है। लेकिन आज इस लॉकडाउन के टाइम पे आप सोचिए कि आप कैसे सीखेंगे कि आपका financial Decision आप ले। जब आपने अपना खुद का डिसीजन लिया तो आप दूसरों को ब्लेम नहीं करेंगे। आप ये नहीं बोलेंगे कि इसकी वजह से ये हुआ, उसकी वजह से ये हुआ। हाँ, ज़रूर आपका भाई, आपके लाइफ पार्टनर, आपके फादर, आपके कज़िन, आपके बिजनेस पार्टनर जो भी इन्वेस्टमेंट करे उनमें आप अपना खुद का ओपिनियन दीजिए, आप अपने खुद की विश जाहिर कीजिए। और अगर पैसा आपके कंट्रोल में है और आपके बैंक बैलेंस में है तो वो डिसीजन आपको लेना है। क्योंकि आज जब आपका दस रुपया बीस बनेगा और बीस का चालीस होगा, जो कॉन्फिडेंस आपके अंदर आएगा वो आपको बहुत सारे एरियाज में मदद करेगा। सो, बहुत सारी लेडीज़ ने मेरे को आ, लिखा था कि जेमिनी मैं अपने पति को, अपने पापा को, अपने भाई को, अपने Financial Adviser को ब्लाइंडली ट्रस्ट करती हूँ। मेरे को ये सारी चीज़ें बहुत बोरिंग लगती है और मुझे ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं लगती है। मेरा बेटा मेरा बहुत अच्छे से ध्यान रख सकता है, मुझे कोई financial Decision लेने में शौक नहीं है, ये चीज़ें मुझे समझ में नहीं आती। जब आपने ये सोच लिया और जब आपने ये अपनी लाइफ में अप्लाई कर लिया तो मैं आपको गारंटी दे सकती हूँ एक दिन ऐसा आएगा जब आप बहुत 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 अपने आप पे पछताएंगे कि काश मैंने ये सीखा होता। बहुत सारे लोगों ने टेक्नोलॉजी को गालियाँ दी, बहुत सारे लोगों ने बोला ये एक एडिक्शन है, अच्छा नहीं है, डिजिटल फुटप्रिंट है, ये है वो है। मैं आज उन्हीं लोगों को पूछती हूँ, क्या डिजिटल जो आज रेवोल्यूशन आया है, क्या ये ब्लेसिंग है या ये कर्स है? क्या ये अपने लिए आशीर्वाद है या ये अपने लिए एक श्राप है? मैं बोलती हूँ कि हर चीज़ को हैंडल करना आना चाहिए, हर चीज़ का आपको सही तरीका आना चाहिए। मैं एग्जाम्पल देती हूँ एक नाइफ़ का, जो एक टूल है, एक छुरी है जो आपके पास है, ठीक है, एक छुरी है जो डॉक्टर के पास है, एक छुरी है जो एक शेफ़ के पास है और छुरी है जो एक होम मेकर के पास है। क्या करेंगे इस टूल का? हर बंदा उसका अलग यूज़ करेगा। एक घर की घर होम मेकर है जो कुक करती है, वो उसे सब्जियां काटेगी। एक सर्जन है वो किसी का हार्ट का ऑपरेशन करेगा, किसी का लिवर ट्रांसप्लांट करेगा, किसी का गला काट के उसकी लाइफ बचाएगा। एक क्रिमिनल है जो उसी छुरी से किसी का गला काट के अपनी बेनिफिट के लिए कुछ भी कर सकता है। और एक आप हैं जिनके हाथ में ये एक टूल है, आप क्या करना चाहेंगे? क्या आप इसका कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यूज़ करना चाहेंगे? सो, आलू तो आप भी काटते हैं, मैं भी काटती हूँ, लेकिन जब एक शेफ़ काटता है तो उसमें दस गुना मुनाफा होता है। लोग जाते हैं रेस्टोरेंट्स में, लोग वो शेफ़ के लिए वेट करते कि काश मुझे इसके हाथ की बिरयानी मिल जाए, काश मुझे इसके हाथ का रायता मिल जाए। क्यों? क्योंकि उसने एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तरीके से उस टूल को यूज़ किया है। सिमिलरली आपके पास एक सिंपल सा अंडरस्टैंडिंग ब्रेन है। ये सिर्फ मर्दों के लिए या औरतों के लिए नहीं है, ये हर एक जन के लिए जिनके लाइफ में एक लेडी है, एक गर्ल है, एक टीनेजर है, एक ग्रोन अप पर्सन है, एक हर एक जन के लिए ये इम्पॉर्टेंट है कि आपको एक माइंड दिया है, उस माइंडसेट में आप क्या भरोगे, आप कौन सा फ्यूल भरोगे, क्या वो आपको दुनिया के सबसे बेस्ट Decision लेने के लिए प्रिपेयर कर रहा है या वो हर टाइम आपको डाउट्स, एंजाइटी, फियर, ये सारी चीज़ों में एंजाइटी मतलब you know बेचैनी, डाउट्स मतलब शक, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में डाल के आपके लिए रोड ब्लॉक्स क्रिएट कर रहा है कि क्या आप ये माइंडसेट से आप आगे बढ़ सकते हो। सो, एक तीन महीने का सिंपल प्रोसेस है, 90 डेज। जब 90 दिन आप कोई चीज़ लगातार करोगे, आप उस चीज़ में माहिर हो जाओगे, आप वो चीज़ बहुत अच्छे से कर पाओगे। और कोई भी पुरानी चीज़ को तोड़ना है तो उसको नई चीज़ से रिप्लेस करना है। अगर आप नेगेटिव थॉट निकालते हैं तो उसको पॉजिटिव से रिप्लेस करना है। सो, मेरा ये मिशन रहा है कि मैं औरतों को एनकरेज करूँ कि वो अपने financial डिसीजंस खुद ले। अब मैं पूरा जो भी मैंने आज शेयर किया है वो एक जिस्ट में बताऊंगी, एक सिंपल सिंपल टिप्स में तौर पे बताऊंगी जो एक 10 साल की लड़की से लेके एक 90 साल की औरत कर सकती है। सबसे पहले बहुत बहुत बड़े सपने देखिए। हाँ, मैं बोलती हूँ ये बहुत फिलोसॉफिकल है और लोग बोलते सपने देखने से क्या होगा, सपने देखने से क्या नहीं होगा। मैंने सपना देखा है एक बिलियन लोगों की लाइफ में इम्पैक्ट करने के लिए। पच्चीस हज़ार लोग मैंने इम्पैक्ट कर लिए, मिनिमम पच्चीस हज़ार, मैंने गिनती नहीं रखी है, लेकिन यस पच्चीस हज़ार हो चुके, कुछ और लाख बाकी है, हो जाएंगे। बड़े सपने देखें और उन सपनों को साकार करने के लिए एक प्लान बनाओ। उस प्लान में सबसे पहले अपने आप पे, क्योंकि आप अपनी रेस का घोड़ा हो, सबसे ज़्यादा पैसा आपको अपने आप पे लगाना चाहिए। आप अपनी रेस का वो घोड़ा हो जो फिनिशिंग लाइन तक जाएगा। सो आप अपने आप में इन्वेस्ट कीजिए। इन्वेस्टमेंट में होता है वे हेल्थ, वेल्थ, रिलेशनशिप, माइंडसेट। मैं बिलीव करती हूँ कि एक माइंडसेट आपके लिए बहुत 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 मायने रखता है और ये आपको कहीं ना कहीं लेके जाएगा। एक घोड़े को ट्रेन किया जाता है एक रेस रन करने के लिए, ताकि एक घोड़ा नॉन स्टॉप कुछ और सोचे बगैर जस्ट वही एक्शन ले और अपना बेस्ट दे, तब जाके वो घोड़ा जीतता है। सो, क्या आप वो घोड़ा है जो आप खुद के आप अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हो? तो इन्वेस्ट इन योर सेल्फ। आप खुद के अंदर जो आपको चाहिए। Financial लिटरेसी एक ऑप्शन नहीं है, मैंडेटरी है, आपको करना ही है, आपके पास कोई चॉइस नहीं है। सो, अपने आप को financial लिटरेसी ये कंपलसरी होना चाहिए हर औरत के लिए, हर बेटी के लिए। अगर आपके पास बेटी है तो वो आपके दोस्त जो सीए है, आपके चाचा जो फाइनेंस में है, आपके अंकल हैं, उनके पास बैठ के उनको ट्रेन कराइए। छोटे बच्चों को दीजिए उनको पाँच हज़ार रुपये, हज़ार रुपये, और उनको बोलिए बेटा इसको एक साल तक इन्वेस्ट करो। पैसा जब हाथ में आता है तो सबसे पहले हम सोचते हैं इसको हम कहाँ खर्चेंगे। सो पैसा जो है वो बीज है, सीड्स है। अगर आप उसको खाएंगे तो वो डाइजेस्ट हो जाएंगे और उसमें से कुछ नहीं बनेगा। लेकिन जो पैसा आपके पास है उसमें से आपने इतना खर्च किया और बाकी का अगर आपने ग्रो किया और उसको नर्चर किया तो एक फॉरेस्ट बनेगी एक दिन।
काश ये आप अपने बच्चों को बहुत यंग एज पे समझाए तो ना वो पी एस फोर के लिए झगड़ा करेंगे, ना वो मोबाइल के लिए करेंगे। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है बचपन से अपने माइंडसेट को देना। जो आपने कमाया वो पहले आपका है, आप उसको जिसको देना चाहे दे सकते। पहले अपने पास लीजिए, अपने बैंक अकाउंट में अपने पास, फिर उस पैसे को आप डोनेट कीजिए, आप किसी को हेल्प कीजिए, किसी को दीजिए, बट लीगली पैसा आपके अकाउंट में आना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट Financial Decision जो मैंने बात नहीं किया। अगर आपको टैक्सेशन और जीएसटी और ये सारी चीज़ों के बारे में नहीं पता है तो आपको बेसिक नॉलेज होके आपको रेगुलरली उसको अपडेट करके चेक करना पड़ेगा, because जो पैसा आपने आज कमाया और जिसका टैक्सेशन और आपने लीगल प्रोसीजर्स आपकी कंपनी में आपने या आपके पार्टनर ने या आपके सीए ने बराबर से नहीं की, तो कल आप जेल में हो सकते हो, आपका अकाउंट फ्रीज हो जाएगा, आपने जितना कमाया उसका दस गुना आपको वापस देना पड़ेगा। ये बहुत सारी गलतियां बहुत सारे लोग करते हैं, जिस इज़ वेरी वेरी क्रूशियल कि आप अपना अकाउंटिंग और बैंकिंग और जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसका सही सही हिसाब रखिए, और ये आपको समझना मैंडेटरी है। It is not an option. ये आपके पास एक चॉइस नहीं है, आपको करना ही करना है, ये ज़रूरी है। और उसके बाद जो पैसा आप ग्रो कर रहे हैं उसका जो मेन अमाउंट है उसको बरकरार रख के उसका जो प्रॉफिट है वो आप यूज़ कर सकते हैं। कितना पैसा आप Business में लगाएंगे वो आपका Business प्लान डिसाइड करेगा, और आपकी वर्किंग कैपेसिटी देख के आप अपने आप पे ये जुआ लगाइए। हाँ, जब हम Business करते हैं तो हम हमारे टैलेंट पे, हमारे स्किल्स के ऊपर एक इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। सो क्या आपने राइट टाइप के लोगों का दिया है? Business कोचेस इसलिए होते हैं कि जो पैसा आपने लगाया वो बेस्ट तरीके में, सबसे कम टाइम में, time is money right, time पैसा है। आज आपके पास बहुत टाइम है और उस टाइम को अगर आपने प्रोडक्टिवली यूज़ किया तो आप बहुत सारा पैसा बना सकते हो। मैंने देखे हैं बच्चे जो बहुत अच्छे अच्छे वर्कशॉप्स करते हैं, ये करते हैं और पैसे कमा रहे, पाँच सौ रुपये क्यों ना हो लेकिन वो कमा रहे। बहुत सारे लोगों ने अपना Business ऑफलाइन टू ऑनलाइन ले लिया, उस ऑनलाइन Business को सेट होने में टाइम लग रहा है। आज मैं कम से कम तीन या चार बिजनेसेस को ऑनलाइन Business सेट करने के लिए हेल्प कर रही हूँ और मेंटोर कर रही हूँ कि कम टाइम में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव प्रोग्राम कैसे बनाया जाए और आपके ऑडियंस को कैसे डिलीवर किया जाए। सो, जब आपके पास कोई डिफ़िकल्टी आती है तो आपका प्लान भी तैयार है, या Business में अगर आपका जो चैलेंज आया तो आपका सपोर्ट क्या है? क्या आपने अपना हर एक चीज़ Business पे दाव के लगा दिया और अपने लिए कुछ नहीं रखा?
ये बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें जो आपके डिसीजंस है, जो आपको या मेक या ब्रेक करेगी, या आपको बनाएगी या आपको तोड़ेगी। So take charge of your life women, I want you to take charge of your life. आप अपनी ज़िंदगी का चार्ज कैसे ले सकते हैं? टेक चार्ज का मतलब होता है मैं जिम्मेवारी लेती हूँ कि जो मैं करती हूँ वो मेरा डिसीजन है और मेरे साथ जो भी अच्छा या बुरा हो रहा है वो मेरे एक्शन और मेरे डिसीजन के हिसाब से हो रहा है। सो, मेरी जो नेक्स्ट बुक है टेक चार्ज फाइव एक्स फॉर्मूला, उसमें मैंने अपने आप के साथ जो रिलेशनशिप है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा डेप्थ में चैप्टर लिखा है कि सबसे बड़ा रिलेशनशिप है अपने आप से। जब आपका रिलेशनशिप अपने आप, और ये कैसे बनेगा? सौ तरीके हैं अपने आप को अपने आप के साथ मिलाने के, ग्रो करने के, एनकरेज करने के लिए। लेकिन most most crucial thing for women, औरतों के लिए ये बहुत बहुत ज़रूरी है। ये आपका हाथ है, हम हमारा हाथ ऐसे यूज़ करते हैं, ऐसे ऐसे ऐसे। अगर इस हाथ को हम बोलेंगे ये मेरा हाथ है और इस हाथ की हमने मुट्ठी बनाई और हमने उसको स्ट्रॉन्ग किया, तो आपके बॉडी के अंदर ऑटोमेटिकली एक फीलिंग आएगी I am strong. बचपन से हमने देखा है कि ये मजबूती का निशान है। सो, आपके अंदर वो हर एक चीज़ है, you know this is there, और स्ट्रेंथ भी है। सो, आपके अंदर मेंटल स्ट्रेंथ होना बहुत ज़रूरी है। फिजिकल फिटनेस होना क्रूशियल है, क्योंकि आप सिर्फ ख्याली पुलाव लेके नहीं जा सकते हो, आपको ये बॉडी और ये हेल्थ लगेगी आगे बढ़ने के लिए। लेकिन जो माइंडसेट है वो बनता है एजुकेशन से, जो माइंडसेट है वो बनता है अपने आप को। एजुकेशन मतलब स्कूल या कॉलेज की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बोल रही हूँ कि आपको जो आता है उसका बेस्ट वर्जन आप कैसे बढ़ाते रहे, खुद को कैसे आगे आगे लेते जाएंगे, तो आप एक financial Decision परफेक्टली लोगे। और वेदर आप financial planner हो कि नहीं, आपके पास मेंटोर्स है कि नहीं, जब आपने मन बना लिया कि मैं अपनी लाइफ को टेक चार्ज करूँगी, तो आपकी लाइफ वही डायरेक्शन में जाएंगी जहां आपको जाना है। सो, अगर आप 10 साल के हो या आप 90 साल के हो या आपको 110 साल के हो, अगर आप विमेन है तो आपको अपने financial डिसीजंस खुद लेने हैं और खुद जिम्मेवारी लेनी है अपनी ज़िंदगी की, ताकि आप अपने साथ 100 लोगों को लेके चल सको और उनको भी रास्ता दिखा सको कि how can you take financial decisions and those decisions can empower you. आप अपने financial डिसीजंस खुद लीजिए और वो आपको इतनी ताकत देगा, आपको मेंटल स्ट्रेंथ देगा और आपकी ज़िंदगी में आपका हर एक सपना साकार हो सकता है। अगर आपके पास फाइनेंस है, अगर आपके पास पैसा है, सिक्योरिटी है तो आप बहुत कुछ कर सकते हो। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सिक्योरिटी जैसी कोई चीज़ नहीं है। हाँ, मैं मानती हूँ मेंटल सिक्योरिटी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। जब मुझे पता है कि मैं अपने घर में महफूज हूँ, मैं सेफ़ हूँ, तो मेरे घर में भी वायरस आ सकता है, लेकिन जो सेफ्टी का जो मेरे को सिक्योरिटी है वो मुझे रात को सोने देता है, मुझे बहुत सारी कंस्ट्रक्टिव चीज़ें करने के लिए एनकरेज करता है। So security is important and financial decisions are very very important to feel safe and secure. आज आपके लिए एक टास्क है, आप आंख बंद करके सोचिए कि अगर मेरे पास एक भी रुपया नहीं होता तो मेरी लाइफ कैसी होती। डर गए ना? सोचने से भी डर लगता है कि अगर हमारे पास एक भी रुपया नहीं होगा तो हमारी ज़िंदगी कैसे रहेगी। तो आज जो आपके पास है वो काफ़ी है आगे बढ़ने के लिए है। अगर आप उसको बोएंगे पैसे को तो बढ़ेगा, और अगर उस पैसे को आज आप खर्च कर देंगे दूध, दही, आटा, चावल, चॉकलेट, गाड़ियाँ, मोबाइल्स में, तो कल यही चीज़ें आपको लग्जरी लगेगी और आप तरसेंगे इन चीज़ों के लिए। सो, पहले एक Financial Decision लीजिए। आप मुझे प्रॉमिस कीजिए आज कि इस इस टॉक के बाद आप इस, एक बार सोचेंगे कि मेरे पास कौन सा पैसा कहाँ है, मैंने कितना चिल्लर कौन से ड्रॉवर में वेस्ट किया हुआ है, क्यों नहीं मैं इसको जमा करके बैंक में या इन्वेस्टमेंट करूँ, क्यों नहीं मैं अपने आप में इन्वेस्ट करूँ। आज आप एक स्टेप लीजिए अपने आप के ग्रोथ के लिए और देखिए आप मुझे याद करेंगे कि कैसे आज ने आपकी लाइफ में एक डिफरेंस किया। Do something today that will change your future. आज आप कुछ कीजिए जो आपके फ्यूचर को एनहेंस करेगा। सो, आप जुड़े रहिए मेरे साथ। मेरा ईमेल आईडी है gemini dot dhar at gmail dot com. मैं इंस्टा पे, फेसबुक पे, हर जगह पे हूँ और मेरे बहुत सारे लर्निंग प्रोग्राम्स फ्री भी है। कनेक्ट कीजिए, बढ़िए आगे। और जितनी भी औरतें आपके लाइफ में है, छोटी है, बड़ी है, बूढ़ी है, सिखाइए उनको Financial डिसीजंस लेना। वो आपको दुआ देगी और आपकी लाइफ भी बहुत स्मूथ हो जाएगी because वो खुद अपने लाइफ को टेक चार्ज करेगी और वो आपका सपोर्ट स्ट्रक्चर बनेगी। आज कितनी सिंगल मदर्स है जो अपने घर को चलाती है, अपने बच्चों को बढ़ाती है, उनको भी मेरा सलाम जो खुद अकेले होके अपने, देर आर विडोज़, बहुत सारी औरतें हैं जिन्होंने अपने लाइफ पार्टनर्स को you know खो दिया है। बहुत सारी माएँ हैं जो अकेली रहती है, उनके बच्चे बहुत दूर रहते हैं, जो अकेले हैं आज और इस टाइम पे जहाँ पे उनको सपोर्ट की ज़रूरत है, आप मुझसे रीच आउट कर सकते हैं, मेरा ये वीडियो उनको भेज सकते हैं और लाखों करोड़ों लोगों को मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप अपना financial Decision खुद लीजिए, जितनी चाहिए दूसरों लोगों की मदद लीजिए, बट Decision आप खुद लीजिए। थैंक यू रंजीत, ये मेरे लिए बहुत बहुत वैल्यूबल था और wish you all the best and may you make crores and crores and crores of money and contribute to crores and crores and crores of people's life. Thank you. This is Gemini Dhar.